हेलो स्टूडेंट्स तो मैं आज आपको जो पढ़ाने जा रही हूँ वो है TO BE VERB, यानी कि BE VERB। बहुत इंपॉर्टेंट वर्ब है ये सेंटेंस कंस्ट्रक्शन में, इंट्रोगेटिव बनाने में, नेगेटिव्स बनाने में बहुत इंपॉर्टेंट है। इसीलिए मैं इसका अलग से एक वीडियो आपको बना के समझा रही हूँ बच्चों। प्लीज़ इसको बहुत ध्यान से नोट कर लीजिएगा और याद कर लीजिएगा। ओके, तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं बी। बी जो होती है is she is called mother of all helping verbs. इसको हम क्या बोलते हैं? Mother of all helping verbs, यानी सभी सहायक क्रियाओं की इसको मदर के रूप में बोलते हैं। जैसे मदर हमको प्रॉब्लम में रेस्क्यू करने के लिए आ जाती हैं, इसी प्रकार बी भी जो है वो हमको हर चीज़ में हेल्प करती है। तो प्रेजेंट, पास्ट और past participle. Past participle third form है। मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में बताया था, वर्ब्स जब पढ़ाया था कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब की सेकंड फॉर्म और वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो, अ, बी का फर्स्ट फॉर्म क्या है? Is, M और आर। ठीक है, ये प्रेजेंट में हम यूज़ करते हैं। वॉज वर हम किस में यूज़ करते हैं? पास्ट में। ठीक, और बीन किस में आता है? थर्ड में। बच्चों अब इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि जब हम इसको, अ, is M R को यूज़ करते हैं तो उसका हिंदी में मतलब होता है हूँ, है ना, और हो। ठीक, वॉज वर का क्या है? था, थे, थी, और बीन जो है वो थर्ड फॉर्म है। ठीक, इसको बच्चों आप अपने पास नोट कर लीजिए और इसको अच्छे से याद कर लीजिए कि इसको हम कहाँ यूज़ कर सकते हैं और कैसे यूज़ कर सकते हैं। अब देखो, आई के संग हमेशा क्या आता है? एम। प्रेजेंट टेंस में आई के संग क्या आएगा? एम। ही, she, it, ये तीनों सिंगुलर हमारी प्रोनाउन है। कौन से प्रोनाउन थे ये? सिंगुलर। मैंने आपको प्रोनाउन पहले पढ़ा दिया था, उसमें समझा दिया था। तो इसके संग ही, she, it के संग आता है इज। ठीक, अब बचा हमारा क्या? We, you, they. We, you और दे, इसके संग हमारा क्या आएगा? आर। क्या आएगा? आर। ठीक, तो ये प्रेजेंट टेंस में हम BE VERB को कैसे यूज कर रहे हैं, किसके संग यूज कर रहे हैं, इसको हमें समझ लेना जरूरी है। ठीक, समझ में आ गया सबको? तो आई के संग एम, ही, she, it के संग इज और वी, यू, दे के संग आर, यानी कि ये सिंगुलर है। ही, she, it क्या है? सिंगुलर, एक वचन। तो एक वचन वाली जितनी भी हमारी सर्वनाम होते हैं उन सब के संग हम इज का यूज करते हैं, और जो बहुवचन वाले होते हैं उन सब के संग हम किसका यूज करते हैं? आर का। तो जब हम, जरूरी नहीं कि सर्वनाम ही हो, है ना, ऐसा भी हो सकता है काउज, गायें, तो प्लूरल है, तो प्लूरल के संग हम क्या यूज करेंगे? आर। ठीक, जैसे मैंने कहा गाय, एक गाय है, तो गाय के संग हम is use कर सकते हैं। आई के संग तो एम आएगा, वो अलग चीज़ है, लेकिन सिंगुलर और प्लूरल के संग हम कौन सी सहायक क्रिया यूज कर रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है इंग्लिश में। अब आप देखो प्रेजेंट में हम लेते हैं ये सेंटेंसेज है, इनको आप एक बार पढ़ लेंगे तो आपको एकदम क्लियर हो जाएगा। जैसे I am, अगर आपको पॉजिटिव सेंटेंस बनाना है, सकारात्मक सेंटेंस बनाना है, I am not negative हो गया। You are, देखो यू के संग आर आ रहा है ना, you are not, he is, he is not, है ना। She is, she is not, it is, it is not, we are, we are not, they are, they are not, you are, you are not. अब ये देखो, ये इसमें कैसे दिया है, I am, इसमें कैसे दिया है, आई अपोस्ट्रफी एम। ये कॉन्ट्रैक्शन है, इसको बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म। इसको भी आप बच्चे सीख लीजिए, सिक्स क्लास सेवन्थ क्लास के बच्चे, बहुत इंपॉर्टेंट है कॉन्ट्रैक्शंस को सीखना, क्योंकि जब आप रीडिंग करेंगे तो ऐसे वर्ड्स आपको आएँगे, आई और एम। तो इसको कैसे पढ़ना, I am, क्या पढ़ना है इसको, I am. जैसे is int, इसको कैसे पढ़ना है, is not, कैसे पढ़ना है इसको, is not, aren't, A R E N T, aren't not, ये क्या हो गया, आर नॉट, आंट, इसको क्या पढ़ा हमने, are not, aren't, isn't, I am, I am, ठीक। तो जब हम बोलते हैं बोलचाल की भाषा में और रीडिंग करते समय भी ऐसे हमारे पास शब्द आएँगे तो इनको हमें समझ में आ जाना चाहिए कि हम क्या पढ़ रहे हैं। क्लियर? तो ये प्रेजेंट टेंस हमारा हो गया। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट हमारा जो है। अब आप बच्चों देखिए कि ये वाला, इसी को हमने अच्छे से लिखा है I am, है ना, you are, he it is. तो आपने देखा कि A am is M R कैसे यूज हो रहा है। ये एग्जाम्पल है she is Sheila, he is six years old, Lauren and Sandra, ये दो लोग हो गए तो क्या आ गया, आर हो गई हेल्पिंग वर्ब। यहाँ पे सिंगुलर था तो इज थी, वी, वी प्लूरल है तो उसके संग आर हो गया, है ना। फॉर प्रोफेशन, प्रोफेशन की जब हम बात करते हैं, you are not a painter, you are a singer, तो हम क्या कह रहे हैं, you are a singer, तुम एक सिंगर हो, ये आर, ठीक। अब ये देखो I am not negative, you are not, you aren't, है ना, she isn't. तो बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये प्रेजेंट टेंस में आप कैसे बी फॉर्म को यूज़ कर रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट अब हम आते हैं पास्ट में। नेक्स्ट हमारा, हमारा कौन सा है, पास्ट। पास्ट में एक बात अच्छी है, देखिए ही she it के संग वॉज, इसमें भी सिंगुलर के संग क्या आ रहा है, ही she it के संग क्या आ रहा है, वॉज, और बहुवचन के संग क्या आ रहा है, आई वी यू दे के संग क्या आ रहा है, वर, आई वी यू दे के संग क्या आ रहा है, वर, ठीक है, ओके। अब आप इसको समझ सकते हैं, I was, I was, I was not, I wasn't, इसका कॉन्ट्रैक्शन फॉर्म भी याद करते आएँगे संग से। You were, you were not, you weren't, he was, he was not, he wasn't, she was, she was not, she wasn't, you were, we were, we were not, we weren't, they were, they were not, they weren't, you were, you were not, you weren't. तो बच्चों इसको आप लोग अपनी कॉपी में नोट भी करेंगे और संग में याद भी करेंगे। देखिए I was, I wasn't, you were, you weren't, he wasn't, she wasn't, it wasn't, है ना। आई वी यू के वर यूज कर रहे हैं, we weren't, they weren't, you weren't, ठीक। Some examples, I was at school yesterday, मैं कल स्कूल में था। पास्ट टेंस में यूज करने के लिए वॉज वर है ना, यानी कि था, था, थे, थी, मैंने शुरू में ही बताया। You were ten years old last year, Emma and Jane were students, were students, now they are doctors. It was raining, ठीक, तो ये सारे पास्ट टेंस में हमने वॉज वर का यूज़ किया। अब आता है बीन। बीन जो होती है वो थर्ड फॉर्म है, है ना। इसका जब भी मैं आपसे बात करूँगी आगे कि परफेक्ट टेंस बनाना है, है ना, परफेक्ट टेंस में हम वर्ब की थर्ड फॉर्म को यूज़ करते हैं। पैसिव में जब हम पैसिव यूज़ करते हैं तो उसमें हम वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ करते हैं। ठीक, जैसे she has been, अभी हम आगे जाके जब टेंसेस को पढ़ेंगे तब हम इसका यूज़ सीखेंगे। कंटिन्यूअस में यही बी जो होता है वो बीइंग बन जाती है। कंटिन्यूअस माने लगातार जो काम हो रहा है, तो बी का क्या हो जाता है, being. The continuous form of the to be is use to make up continuous tense, just as past participle, continuous बनाने के लिए। She is being helpful, वो हमारी हेल्प कर रही है। ठीक है, पैसिव में यूज़ करते हैं हम इसको। कंटिन्यूअस बीइंग को किसमें यूज़ करते हैं, कंटिन्यूअस में और पैसिव में। ठीक, ये बच्चों आप बी का हमने आज आपको सब पढ़ा दिया है कि बी प्रेजेंट टेंस में कहाँ आती है, पास्ट में कहाँ आती है, थर्ड फॉर्म क्या है, कंटिन्यूअस बीइंग से कैसे बनता है। अब बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि क्वेश्चन, इसको आप अपनी कॉपी में नोट करेंगे कि क्वेश्चन दो तरीके से बनते हैं, एक डब्ल्यू एच तरीके से और एक क्वेश्चन हेल्पिंग वर्ब से बनते हैं। तो आप इसको नोट कर लेंगे। Questions are made, questions are particularly of two types. First W H, W H माने what, when, where. देखो व्हाट माने क्या, इसको बच्चों आप लोग लिख के याद करेंगे। व्हेन माने कब, वाई माने क्यों, वेयर माने कहाँ, हुम माने किसको, हुज माने किसका, हाउ कैसे, वेयर कहाँ से, विच कौन सा, सिंस when यानी कब से, अंटिल when कब तक, विथ हुम किसके साथ, फॉर हुम किसके लिए, फॉर what किस लिए, ठीक, how many कितने, how much कितना। ये तो ये बच्चों ये डब्ल्यू एच क्वेश्चन याद रखना है आपको कि क्वेश्चन दो तरीके से बनाए जाते हैं, एक जो डब्ल्यू एच फैमिली क्वेश्चन होती है, एक हेल्पिंग वर्ब। अब देखो हेल्पिंग वर्ब अभी हाल हमने आपको पढ़ाया ना कि बी, देखो ये सारे बी की फॉर्म आ गई। तो अब मैं जब आपसे बी कहूँगी तो आप बी समझते ही समझ जाएँगे कि मैडम किसकी बात कर रही हैं, is am are was were. तो बार बार मैं आपसे जब बी बोलती हूँ, be, be verb, be verb, तो आप बी वर्ब का मतलब समझ जाएँगे कि उसमें सारी हेल्पिंग वर्ब्स आ जाएँगी। तो जो क्वेश्चन हेल्पिंग वर्ब से भी शुरू होते हैं, यानी कि बी जो है वो क्वेश्चन बनाने में भी हमको बहुत हेल्प करता है। अब देखो जैसे ये वाला देखो, दिस पर ये डब्ल्यू एच क्वेश्चन से बन रहा है, इसमें भी देखो what, what's her name, तो what's her name is what is her name, क्या हुआ, व्हाट्स का फुल फॉर्म क्या होगा, what is, है ना। तो what is her name, how old is Jenny. देखो मैं यहाँ पे बी आ रहा है, वहाँ पे गोला लगा रही हूँ। How are they feeling, where are they from, do you know, do भी हेल्पिंग वर्ब में आता है, ठीक है। फिर what are they doing, अब देखो दूसरा वाला जो इंट्रोगेटिव उसी से बनते हैं येस नो में, जो हेल्पिंग वर्ब से बनते हैं उनके आंसर हमेशा हम येस नो में देते हैं। Are you reading, yes. Is Uma ready for bed, yes या नो, जो भी देना है आंसर, ठीक है। तो अब आपने देखा कि बी जो हेल्पिंग वर्ब है वो बहुत हमारी हेल्प करती है। अब हम इसमें भरेंगे, आई के संग क्या आएगा, एम।
देखो, इसमें क्या है? Elliot is Elliot is a panda. Elliot क्या है? एक पांडा है। Lois and Belly are friends. अब ये बहुवचन आ गया ना तो are friends. The house is pink. फिर I am happy, आई के संग क्या आएगा? Is M R में से भरना है आपको। I am happy, you are है ना स्कैर्ड, तुम डरे हुए हो। He is small, ही के संग she is surprise, it is brown. We are, we के संग क्या आएगा? बहुवचन है ना, are. You are tall, they are old. तो बच्चों अब आपने देखा कि हमने इस वीडियो में क्या लर्न किया कि TO BE के संग कौन कौन सी हमारी वर्ब्स आती हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है बी को याद करना कि बी में is, M, R ये तीनों वर्ब आ रही हैं, ठीक है। इसको बहुत ज़रूरी है हमें अच्छे से समझना कि प्रेजेंट में ये आती है, पास्ट में वॉज वर आती है और थर्ड फॉर्म किस में आती है, बीन थर्ड फॉर्म। तो बच्चों ये हेल्पिंग वर्ब्स को बहुत इंपॉर्टेंट है याद करना, ये बेसिक है बिल्कुल। अगर आपको ये चीज़ याद नहीं होगी तो आगे सेंटेंस में दिक्कत आएगी। तो प्लीज़ आप वीडियोस को सब्सक्राइब करते रहिए। नेक्स्ट वीडियो जो मेरा आएगा वो फोनिक साउंड्स का और राइटिंग का आने वाला है। राइटिंग स्किल्स जो मैं आपको सिखा रही हूँ, मैंने आपको चैलेंज किया है कि सेवन वीडियोस में हम पूरी राइटिंग एक्सेल कर लेंगे। तो आज मेरा फिफ्थ वीडियो मैं इसका रिलीज़ करूँगी और इसी के संग फोनिक साउंड्स के भी वीडियो हैं जो आपको रीडिंग करने में और साउंड्स को पहचानने में हेल्प करेंगे। Thank you बच्चों।